So guys, ये जो क्वेश्चन है ये Induced Electric Field पे बेस्ड है। Induced Electric Field के बारे में मैंने क्या बताया था? Induced electric field symmetric situation में ही निकाल सकते हैं कि भाई हमारे पास अगर कोई cylindrical रीजन है, हमारे पास कोई cylindrical रीजन है, this is a cylindrical region जिसका radius है कैपिटल आर और इसके अंदर magnetic field मान लो टाइम वेरिएबल है और मान लो ये इंक्रीजिंग है, मान लो ये इंक्रीजिंग है, तो इसके बारे में हम क्या कह सकते हैं? सपोज एक हाइपोथेटिकल लूप ले लें radius R का, और कैसा लूप लेना, कैसा लूप लेना गाइस? Circular loop. Prabhakar सही बोल रहा हूं? हेलो निशा, मैं सही बोल रहा हूं कि भाई एक सर्कुलर लूप लेना, सर्कुलर लूप लोगे तो उसमें फ्लक्स कितना हो जाएगा?
Yes.
Pi R square B, B dot A होता है ना, area Area vector भी अंदर ले लो, एरिया वेक्टर भी अंदर ले लो, तो बी डॉट ए कितना हो जाएगा?
Yes, sir.
बी ए कॉस जीरो, तो पाई आर स्क्वायर बी हो गया। D phi by D T कितना हो जाएगा? Rate of change of flux कितना हो जाएगा? Pi R square D B by D T. Faraday law क्या बोलता है? This is your EMF induced on the boundary of this loop, am I right? यही तो बोलता है, This is the EMF induced on the boundary of loop.
Yes.
और फिर मैं ये कह सकता हूं कि अगर यहां पर ये कंडक्टिंग होता, अगर ये कंडक्टिंग होता और बी इंक्रीज कर रहा है तो बी इंड्यूस बाहर की तरफ होना चाहिए, बी इंड्यूस बाहर की तरफ होना चाहिए, तो करंट इंड्यूस ऐसा होना चाहिए। हाँ, लुक एट my photo, हाँ ठीक है कि नहीं है? That would be anti clockwise, that will be anti clockwise, current anti clockwise होना चाहिए। तो इसका मतलब एक, इस कंडक्टर के अंदर अगर चार्जेस होते तो उनपे फोर्स ऐसे लगनी चाहिए। तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये मान ली, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये मान ली, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ये मान ली, हाँ या ना? तो ये emf है, ये emf है, इसको लिख दिया हमने E डॉट डीएल का इंटीग्रल, E डॉट डीएल का integral over this close length, over this close length, am I right?
Yes.
और क्योंकि ये हो जाएगा E magnitude dl magnitude dl magnitude cos zero, cos zero, dl भी ऐसे ले लो, डीएल भी ऐसे ले लिया, डीएल भी ऐसे ले लिया, ई भी ऐसे ले लिया, और मैं सिमेट्री से कह सकता हूं ई मैग्नीट्यूड हर जगह सेम होगा on the path, on this circular path E magnitude हर जगह सेम होगा।
Yes.
तो ई मैग्नीट्यूड बाहर आ गया, डीएल मैग्नीट्यूड का इंटीग्रल आ जाएगा 2 pi small r should be equal to pi r square, pi r square dB by dt, हाँ या ना?
तो इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस कितनी बनेगी? इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस बन जाएगी R by two dB by D T, R by two dB by D T. और डायरेक्शन क्या होगी गाइस? डायरेक्शन क्या होगी इस पर्टिकुलर केस में? ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बन जाएंगी, हाँ या ना? ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस बन जाएंगी। ये वेरिएबल है, आर वन पे अलग होगा, आर टू पे अलग होगा, आर थ्री पे अलग होगा। गॉट इट और नॉट? अब ये बाहर वाले रीजन में डिफरेंट तरीके से वेरी करेगा।
Yes.
अगर मैं य-, यही लूप यहां पे ले लेता, इस आर पे ले लेता, यहां पर सर्कुलर लूप बनाता, इसमें फ्लक्स लेने में क्या दिक्कत आएगी? इसके एरिया के थ्रू फ्लक्स लेने में इस रीजन में बी जीरो होगा, इस रीजन में बी जीरो होगा, हाँ या ना? इस रीजन में बी जीरो होगा तो हमारा फ्लक्स हो जाएगा pi capital R square B, ये हो जाएगा flux through the whole loop. पूरे रेड लूप पे फ्लक्स हमारा pi capital R square B बन जाएगा। D phi by D T हो जाएगा pi capital R square dB by D T, हाँ या ना? उसको ई डॉट डीएल के इंटीग्रल से ई बाहर ले लेंगे तो ये आ जाएगा two pi small R, dl का मैग्नीट्यूड। तो यहां पर electric field R square by two R dB by D T बनेगा, R square by two R dB by D T बनेगा। मैं बार बार ये चीज करा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। हो गया कि नहीं हो गया? इस इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में, ये, ये Induced Electric Field है, इसके बारे में दूसरी प्रॉपर्टी क्या है?
Yes.
ये क्लोज लेंथ पे ई डॉट डीएल का इंटीग्रल जीरो नहीं होता। ये इलेक्ट्रिक फील्ड नॉन कंजर्वेटिव है। कैसी है? नॉन कंजर्वेटिव है। इसके कारण जो हमारा Potential Difference होगा, इसका मतलब वो भी पाथ डिपेंडेंट होगा। अदरवाइज तो हम कहते थे ना कि अगर electric field is defined by Coulomb law, if it is defined by Coulomb law, then your electric field is a conservative field, it is a conservative field. और कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में क्या पढ़ा था हमने? कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में हमने ये कहा था कंजर्वेटिव फोर्स वो होती है जिनका work done in a closed loop, any closed loop is zero, या फिर ये कहो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाने में work done is path independent. बोलो हाँ, work done is path independent. लेकिन इसमें क्लोज लूप पे ई डॉट डीएल का इंटीग्रल जीरो नहीं है। समझ में आई बात या नहीं आई है? तो Potential Difference हमारा जीरो नहीं है on a close length. So this is non conservative in nature, this is non conservative in nature. तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर कोई कहे कि मैंने दो पॉइंट उठा लिया, ये पॉइंट एक उठा लिया, ये पॉइंट एक उठा लिया, इन दोनों के बीच में Potential Difference निकालो, तो डिपेंड करेगा Potential Difference तुमने किस रास्ते के अलोंग निकाला। इस रास्ते पे अलग आएगा, इस रास्ते पे अलग आएगा। किस किस को मेरी बात समझ में आई है?
नॉन कंजर्वेटिव है, इस रास्ते पे अलग आएगा। तो इस क्वेश्चन के अंदर Potential Difference ही पूछा है, अगर ध्यान से देखा जाए तो। नहीं समझ में आया? स्क्रीन शेयर्ड भी है या मैं अपने आप को पढ़ा रहा हूं?
हाँ सर।
भाई लुकिंग एट द रिस्पॉन्स मुझे, लुकिंग एट द रिस्पॉन्स मुझे, मेरे को तो यही लग रहा था कि भाई स्क्रीन ही शेयर्ड नहीं है, मैंने पढ़ा दिया भाई, हवा में पढ़ा दिया इस बार तो।
Yes sir.
A uniform magnetic field of induction B fills a cylindrical volume of radius R. A rod PQ of length 2L placed as shown. अच्छा, इसने shown दिखाया नहीं, ये 2L ऐसे shown है, डायग्राम दिया है। अरिहंत का क्वेश्चन है बाय द वे। ये रॉड ऐसे है PQ और ये radius है कैपिटल R, हाँ या ना? और यहाँ पर अंदर magnetic field दिखाई है, यहाँ पर अंदर magnetic field दिखाई है, और ये कहा है कि इस cylindrical रीजन में magnetic field is suppose increasing at a rate of dB by dt. It is increasing at a rate of dB by dt. Find the EMF produced by changing magnetic field. Magnetic field change कर रही है between points PQ निकालना है across the rod. Rod के across PQ points के बीच में potential difference निकालना है. Got it or not? और इस rod की length दे दी 2L. इस rod की length दे दी 2L. Everybody, इसको ऐसे कर दो कि ये डिस्टेंस ले लो, ये radius दिया है R, ये radius दिया है R, ये डिस्टेंस ले लो R नॉट, ये लेंथ हो गया L। ठीक है, हमें निकालना है VP माइनस VQ या VQ माइनस VP, Potential Difference निकालना है, मैग्नीट्यूड पूछा होगा इसने, हाँ या ना? तो VP माइनस VQ क्या हो जाएगा? Integral of E dot dl going from P to Q, going from P to Q across which, which path, ये पाथ पे डिपेंडेंट होगा। तो मैंने कहा भैया अक्रॉस द रॉड के अलोंग चलना है हमें, किसके अलोंग चलना है? रॉड के अलोंग चलना है। अब क्या मैं ये कह सकता हूं कि Electric Field इस रॉड के अक्रॉस हर पॉइंट पे अलग-अलग है? यहां से अगर x डिस्टेंस ले लूं, मिडल से अगर x डिस्टेंस ले लूं, तो यहां पर Electric Field कैसे होगी? टेंजेंट के अलोंग होगी। नहीं समझ में आया भाई? Electric Field कैसे होगी? सर्कुलर लूप्स बनाएगी ना।
Yes sir.
अब समझ में आ रहा है?
Yes sir.
अब अगर मैं इस एंगल को थीटा ले लूं और इस छोटे से डिस्प्लेसमेंट को dx ले लूं, तो E डॉट dl का इंटीग्रल क्या बन जाएगा? E magnitude dx magnitude cos theta.
सही है? इस चीज का इंटीग्रल निकालना है going from P to Q, is that fine? यहां पर ई भी वेरिएबल है, एक्स के टर्म्स में निकालना पड़ेगा, एक्स के टर्म्स में निकालना पड़ेगा। कॉस थीटा, थीटा भी वेरिएबल आएगा, थीटा भी वेरिएबल आएगा। तुम्हें फील आनी चाहिए ना, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारी कैसे है, सर्कुलर लूप्स बना रही है। इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे है, सर्कुलर लूप्स बना रही है। अगर मैं इसी डायग्राम को थोड़ा रुको, इसमें दो तीन लूप बना के देख लेते हैं, वो शायद शायद ज्यादा अच्छा फील दे। पतला सा कोई पेन है, ये पेन ले लेते हैं। सपोज मैं ये वाला लूप बनाऊं, ये वाला लूप बनाऊं, अब फील आ रही है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? ये वाला लूप बनाऊं, हाँ या ना? तो यहाँ पर ई अलग होगा टेंजेंट के अलोंग, और ये वाला थीटा का रोल प्ले करेगा। यहाँ पर ई अलग होगा टेंजेंट के अलोंग, और ये वाला थीटा का रोल प्ले करेगा। किस किस को ये समझ में आ रही है बात? तो थीटा भी वेरिएबल होगा ना, वो एक्स पे डिपेंडेंट आएगा, वो एक्स पे डिपेंडेंट आएगा। यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला कौन से वाला लगेगा? Prabhakar, Prabhakar are you there? Are you sleeping? Is your mic working? He is sleeping. What about Pihu? Pihu कौन से वाला रिजल्ट लगेगा इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्स डिस्टेंस पे, अंदर वाला या बाहर वाला? हेलो,
सब अंदर वाला।
अंदर वाला लगेगा। तुम ऐसे मतलब क्वेश्चन के फॉर्म में क्यों पूछ रहे हो कि सर अंदर वाला? हाँ अंदर वाला ही लगेगा भाई। cylindrical रीजन तो कैपिटल आर तक है, तुमने अंदर किसी डिस्टेंस एक्स पे सोच रहे हो तो अंदर वाला रीजन हो गया ना। तो यहां पर जो तुमने इलेक्ट्रिक फील्ड बनाई है, या तुमने नहीं मैंने बनाई है, यहां पर ये स्मॉल are का रोल प्ले करेगा, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी R by two dB by D T, चलेगा? R by two dB by D T, फिर यहां पर बनेगा डीएक्स और यहां पर बनेगा कॉस थीटा, सही है? ई डॉट डीएल के इंटीग्रल में। बाय द वे ये एंगल अगर थीटा है तो ये वाला एंगल थीटा होगा, हाँ या ना? कॉस थीटा को क्या लिख सकता हूं? कॉस थीटा को क्या लिख सकता हूं? आर नॉट बाय आर, इसको लिख सकता हूं R naught by R, base upon hypotenuse, हाँ या ना? एग्रीड और नॉट?
Yes sir.
भाई बड़ा बुलंद आवाज थी किसी की, बहरा बना दिया मुझे। रुक जाओ, मुझे पहले वॉल्यूम लो करने दो। <laughs> I don't want a repeat of that. ठीक है, आर और आर कट गया, आर और आर कट गया, ये बन जाएगा हमारा R naught by two, R naught by two dB by D T, dB by D T into D x integral. कौन है भाई, एक क्वेश्चन भी ढंग से नहीं कराने दे रहे।
ठीक है गाइज, तो R naught by two dB by D T, X की वैल्यू कहां से कहां जानी चाहिए, माइनस एल से प्लस एल, माइनस एल से प्लस एल, कितना आ गया ये R naught by two dB by D T into two L, two से टू बी कट गया, आंसर आ गया R naught dB by D T into L. अच्छा, क्वेश्चन में ये कह सकते हो आर नॉट गिवन नहीं है, आर नॉट टेक्निकली गिवन है, पाइथागोरस लगा के निकाल सकते हैं, पाइथागोरस लगा के निकाल सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये, ये एल है, ये कैपिटल आर है, तो इसके टर्म्स में निकाल दो आर नॉट। आर नॉट कितना आ गया guys, R square minus L square, तो ये आंसर आ गया आर नॉट, आर नॉट को लिख दिया R square minus L square under the root into L into dB by D T. ये आई थिंक तुम सबका डाउट रहा होगा, बोलो हाँ था किया ही नहीं। पीहू बेटा हो गया क्वेश्चन, समझ में आ गया नहीं आ गया?
Yes sir.
अच्छा ये कह सकते हो तुम लोग, ये कह सकते हो कि सर आप कह रहे थे पाथ डिपेंडेंट है, मैंने कहा हाँ पाथ डिपेंडेंट है, पाथ डिपेंडेंट है, इसमें रॉड के अक्रॉस निकाला है, रॉड के across. Is there, is there any other, other path जिसके अक्रॉस पूछ सकता था ये? What about this path, what about this path, red वाला पाथ कैसे सोच सकते हैं potential difference पी और क्यू के बीच में? यहां से यहां जाऊंगा, VP minus VQ, VP minus VQ is integral of E dot dl, E dot dl in going from P से Q, P से Q along this red वाला पाथ। रेड वाले पाथ पे ये जरूर कह सकता हूं कि हर जगह इलेक्ट्रिक फील्ड और डीएल सेम डायरेक्शन में होगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड और डीएल सेम डायरेक्शन में होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे, डीएल भी ऐसे, और ई की वैल्यू हर जगह सेम हो जाएगी। तो क्या मैं ये कह सकता हूं ये हो जाएगा E magnitude DL magnitude cos zero, E magnitude बाहर आ जाएगा। ई मैग्नीट्यूड कितना होगा हमारा, अंदर वाले पे क्या फॉर्मूला लगता था, R by two dB by D T, और बाहर वाले पे कौन सा फॉर्मूला लगता था, R square by two R dB by D T, हाँ या ना? और ये समझ में आ रहा है, अगर मैं स्मॉल आर को कैपिटल आर के बराबर कर दूं, दोनों फॉर्मूले सेम है, ये बाउंड्री पे है बेसिकली, हाँ या ना? अरे स्मॉल आर को कैपिटल आर कर दो, कैपिटल आर बाई टू आ जाएगा ना।
Yes sir.
तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड है capital R by two dB by D T, अंदर इंटीग्रल में क्या हो गया, डीएल के मैग्नीट्यूड का इंटीग्रल। क्या मैं कह सकता हूं ये आर्क लेंथ बन जाएगा, ये आर्क लेंथ बन जाएगा, हाँ या ना?
Yes sir.
तो आर्क लेंथ क्या हो जाएगा हमारा, radius R into the whole angle जो बीच में है, हाँ या ना? वो एंगल निकाल सकते हैं हम चाहें तो, वो एंगल हम निकाल सकते हैं। आर्क लेंथ, ये एल है, ये एल है, ये आर है, इस एंगल को ले लो सपोज अल्फा, तो ये डीएल का मैग्नीट्यूड हो जाएगा आर इंटू टू अल्फा, बोलो हाँ। और हम कह सकते हैं साइन अल्फा, साइन अल्फा हो जाएगा एल बाय आर, तो आंसर आ जाएगा capital R by two D B by D T, D B by D T into R alpha, R two R alpha, two से टू कट गया, और अल्फा को लिख देना sine inverse, sine inverse L by R. Aarush, Aarush समझ में आया तुम्हें? Is this a different, different result than जो व्हाट वी गॉट अर्लियर, ऊपर जो आया था?
Yes sir.
हाँ देख सकते हो यार, जूम आउट करके देख लो, दिख ही रहा है। इनफैक्ट ये पर्पल वाला था ना, L R square minus L square dB by D T, ये डिफरेंट आया था। अब कितना आया है, R square dB by D T into sine inverse L by R, ये डिफरेंट आया है, हाँ या ना? ठीक है, गॉट इट और नॉट?
Sir तो इसमें पता कैसे लगेगा कौन सा वाला सही है, मतलब अगर एग्जाम में आ गया?
नहीं तो सही क्या इसमें क्वेश्चन में टेक्निकली इसकी वर्डिंग थोड़ी सी गड़बड़ है, इसको ये बोलना चाहिए था find the EMF produced by the changing change, हाँ find the EMF produced by the changing magnetic field between the that acts between the ends of rod along the rod,
yes sir, along the rod बोलना चाहिए था। Yes sir,
along the rod, between the ends of the rod नहीं बोलना चाहिए था उसे, उसे बोलना चाहिए था along the rod, that would be more technical.
वो चीज नहीं लिखी है।
उसने क्वेश्चन को वेग सा बना दिया, मतलब गड़बड़ कर दी, हाँ या ना?
Yes sir.
ठीक है, सो अंग्रेजी की प्रॉब्लम हो गई वो, ठीक है, उसका मतलब यही था कि वो कह रहा था अलोंग द रॉड। अच्छा वैसे जो अलोंग द रॉड वाला है ना, Potential Difference पूछा है, इसको निकालने का एक और तरीका भी है, किसी को अगर इतना करने के बाद हिट कर सकता है शायद। ये आर है, ये रॉड है, ये पी है, ये क्यू है, ये एल है, ये एल है, यहां से परपेंडिकुलर गिरा दो, ये आर है, और ये अंदर इस रीजन में अंदर magnetic field है, अंदर magnetic field है, एंड ये magnetic field टाइम के साथ हमारा इंक्रीज कर रहा है, टाइम के साथ इंक्रीज कर रहा है, हाँ या ना?
ओके, समझ में आ रहा है किसी को कि कोई, is there any other way of thinking about it? Potential difference between PQ निकालना है along the rod. Faraday law सोचते हैं थोड़ी देर के लिए, फैराडे लॉ सोचते हैं। फैराडे लॉ क्या बोलता है? अगर, अगर मैं एक क्लोज लूप ले लूं, उसके अंदर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होती है तो potential difference EMF induce होता है across the boundary of the loop. Faraday law ये नहीं बताता कि किस पार्ट्स के अक्रॉस, हाँ या ना, वो बस ये बोलता है कि होता है। गॉट इट और नॉट?
Yes.
फैराडे लॉ के लिए एक क्लोज लूप होना चाहिए। मैंने कहा ऐसा क्लोज लूप लो एटलीस्ट उसमें PQ इंक्लूडेड हो रॉड, तो मैंने ये इंक्लूड कर लिया और ये वाला ट्रायंगल बना दिया, इसको बोल दिया ए, ए पी क्यू, ये एल है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा? फैराडे लॉ कैसे लगाते हैं? फैराडे लॉ कैसे लगाते हैं? फ्लक्स का rate of change is EMF, flux का rate of change is EMF. Flux क्या हो जाएगा? Area half into base, base हो गया टू एल इंटू हाइट हो गया आर नॉट, हाइट हो गया R naught, that's your area, area into magnetic field, और एरिया वेक्टर भी अंदर ले लिया और magnetic field भी अंदर था, तो मैं कह दूंगा कॉस जीरो आ गया, ये तुम्हारा फ्लक्स आ गया। गॉट इट और नॉट? D phi by D T क्या आ जाएगा? D phi by D T कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा R naught L into D B by D T. लेकिन ये जो emf है, ये जो emf है, Potential Difference है, ये पूरे बाउंड्री पे इंड्यूस्ड है। और कैसे इंड्यूस्ड है, कैसे इंड्यूस्ड है? हम ये कहेंगे इस लूप में फ्लक्स हमारा टाइम के साथ इंक्रीज कर रहा है। क्यों? क्योंकि बी चेंज हो रहा है, इंक्रीज करता हुआ माना है मैंने, तो बी इंड्यूस बाहर की तरफ है, बी इंड्यूस बाहर की तरफ है। सो टेक्निकली emf इंड्यूस्ड इस तरह से है, ये टोटल है, ये टोटल है, ये टोटल है।
Yes.
अब मैं ये अलग से सोचूंगा कि एपी वाला रॉड है ना, एपी वाला रॉड, radius वाला रॉड, उस पे emf इंड्यूस जीरो है और AQ वाला जीरो है, तो ये जो टोटल emf है ना, ये PQ वाला ही है। बच्चे कहेंगे एबी, एपी वाला जीरो क्यों है और AQ वाला जीरो क्यों है? मैं कहूंगा एपी और AQ वाले में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो परपेंडिकुलर टू द लेंथ होगी। जैसे ये एपी लेंथ है, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस्ड ऐसे होगी, यहां पर और ज्यादा होगी, यहां पर और ज्यादा होगी। अगर मैं ई डॉट डीएल करता तो ई डॉट डीएल करूंगा तो कॉस 90 आएगा, बोलो हाँ, समझे? E dot dl over this AP length कितना होगा गाइस? जीरो नहीं हो जाएगा। जिस d phi by dt को तुम integral of E dot dl करते हो, E डॉट डीएल, अब इसमें क्या कर दो, ए से पी कर दो, फिर E डॉट डीएल का इंटीग्रल, E डॉट डीएल का इंटीग्रल, फिर पी से क्यू कर दो, और फिर E डॉट डीएल का इंटीग्रल।
क्यू से ए कर दो। क्या मैं ये कह सकता हूं कि electric field over the length AP is perpendicular to AP length? तो E डॉट डीएल का इंटीग्रल क्या हो जाएगा? एपी वाले में जीरो आ जाएगा, क्योंकि E magnitude dl magnitude cos 90, dot product ले रहे हो कॉस 90, और ऐसे ही AQ वाला भी QA वाला भी जीरो आ जाएगा।
Yes sir.
गॉट इट? तो ये बचेगा कौन सा, P से Q वाला। आई थिंक यही आंसर था, R naught L dB by dt, R naught L dB by dt। क्या जरा चेक कर सकते हैं, यही आंसर था ऊपर, R naught L dB by dt। यहां पे चेक करो, ये वाला आंसर सेम है। बोलो हाँ, हाउ इज दैट गाइस?